हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Mind Blowing Classes के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है Gyanendra, मैं पढ़ाता हूँ आपको साइंस। आज हमारे चैप्टर का, जो कि चैप्टर नंबर था सेवन, नियंत्रण एवं समन्वय, उसमें हमें पढ़ना है अंतःस्रावी तंत्र। ये लास्ट टॉपिक है, इसमें बहुत सारी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, उनके द्वारा स्रावित होने वाले हार्मोन हैं, उनके नाम देखने हैं, उनके कार्य देखने हैं, ठीक है, ये हमें पढ़ना है। तो हो सकता है आज ये सारा नहीं हो पाएगा, तो कल के वीडियो में ये टॉपिक हो जाएगा फिनिश। ये टॉपिक फिनिश होते ही आपका ये भी लेसन चैप्टर नंबर सेवन हो जाएगा ख़त्म। इसके बाद बायोलॉजी का तीसरा लेसन और साइंस का हमारा आठवां लेसन शुरू होगा, जो कि जीवों में जनन होगा, ठीक है, रिप्रोडक्शन इन एनिमल, ठीक है, जीवों में जनन। देखो बेटा, एक बार जब हम आपको पढ़ाए थे जैव प्रक्रम, जैव प्रक्रम, तब हमने आपको बताया था जो जीवों के, जीवों के अनुरक्षण के लिए जो क्रियाएं क्या होती आवश्यक होती हैं, जो प्रक्रियाएं आवश्यक हैं वो सभी क्या कहलाती हैं, जैव प्रक्रम में आती हैं। जैसे उत्सर्जन, श्वसन और पाचन या फिर पोषण कह ले, ठीक है, और परिसंचरण कह ले, परिसंचरण तंत्र जो होता है हमारा रुधिर वाला सिस्टम पूरा, वो सभी क्या आता है जैव प्रक्रम में। वहाँ पे जो जनन था ना बेटा, जनन, जनन को देखा जाए तो जनरली जैव प्रक्रम में नहीं आता है। तो ऐसा तो है नहीं जी, जीव अनुरक्षित नहीं रहेगा, जीव जीवित नहीं रह पाएगा बिना जनन के। हाँ, जनन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा जीवों का अस्तित्व बना है। जीवों का अस्तित्व बनाने के लिए जनन आवश्यक है, ठीक है। लेकिन कहें कि हम जनन, जैसे मैं जनन ना करूँ तो क्या मैं जीवित नहीं रह पाऊँगा? क्या मैं अपने बाल बच्चे पैदा ना करूँ, पैदा ना करूँ तो क्या मैं मर जाऊँगा? ऐसा तो नहीं है। तो जनन तो इत-, जैव प्रक्रम में नहीं आना चाहिए, इसलिए वहाँ पे इसको हमने नहीं पढ़ा था। इसका लेसन ही पूरा पूरा अलग है, इसको हम आगे डिस्कस करेंगे। हाँ, जीवन की प्रक्रिया है, जीवन की एक प्रक्रिया है जनन, जीवन की प्रक्रिया में आ सकता है, लेकिन जैव प्रक्रम में नहीं आ सकता। आशा करते थोड़ा सा समझ। अंतःस्रावी तंत्र, तो हमारे शरीर में बहुत सारी नलिका विहीन ग्रंथियां होती हैं जिन्हें अंतःस्रावी ग्रंथियां कहते हैं, जो एक तंत्र बनाती हैं जिसे अंतःस्रावी तंत्र कहते हैं। हमारे शरीर में बहुत सारी अंतःस्रावी ग्रंथियां होती हैं, नलिका विहीन अंतःस्रावी के क्या विहीन? नलिका विहीन, ध्यान रखना, नलिका विहीन अर्थात नलिका नहीं होगी उनमें, डक्टलेस होंगी, डक्टलेस होंगी, नलिका विहीन ग्रंथियां होती हैं जिन्हें अंतःस्रावी ग्रंथियां होती हैं, जो एक तंत्र बनाती हैं जिसे अंतःस्रावी तंत्र कहते हैं। आशा करते हैं समझ में आ गया होगा। अंतःस्रावी ग्रंथियों की बात करें तो बहुत सारी होती हैं, अंतःस्रावी ग्रंथियों की बात करें तो बहुत सारी होती हैं। हम उनके सबको नाम बताते हैं आपको, जैसे में आप लिख सकते हैं यहाँ पे, जैसे में आप लिख सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि पीयूष ग्रंथि हो गई, कौन सी ग्रंथि? पीयूष ग्रंथि हो गई, पीयूष ग्रंथि हो गई। दूसरी थायराइड ग्रंथि हो जाती है, कौन सी? थायराइड ग्रंथि हो जाती है। एक पैराथायराइड भी होती है बेटा जी, कौन सी होती है? पैराथायराइड होती है, ठीक है। चौथी कौन सी होती है? थाइमस भी होती है, कौन सी? थाइमस ग्रंथि भी होती है। थाइमस भी होता है, ऐसे भी लिखा रहता है, ऐसे भी लिखा रहता है, दोनों लिखा रहता है, ठीक है बेटा जी। पांचवा देखे तो पांचवा होती है अधिवृक्क ग्रंथि। छठी कौन सी होती है? छठी होती है हमारी पीनियल ग्रंथि। सातवीं जनद होते हैं हमारे, ये भी ग्रंथि का काम करते हैं। जनद होता है मेल फीमेल में, अच्छा अलग अलग, ठीक है। जैसे कि मादा में अंडाणु हो जाएंगे, है ना। अब पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क में स्थित होती है, थायराइड ग्रंथि गले में स्थित होती है, पैराथायराइड भी गले में स्थित होती है, अधिवृक्क ग्रंथि उदर में वृक्क के पास, वृक्क, वृक्क के पास स्थित हो, स्थित होती है। थाई, थाइमस ग्रंथि की बात करें तो यह वक्ष में स्थित होती है। पीनियल ग्रंथि की बात करें तो यह भी मस्तिष्क में, आगे चाहे डैश करके लिख सकते हो, या मस्तिष्क में स्थित होती है, या गले में स्थित होती है, या भी गले में स्थित होती है, या वक्ष में, वक्ष छाती कह सकते हैं, ठीक है, जो पिंजरा होता है वक्ष वाला जो हमारा यहाँ पे, ठीक है, पसलियाँ में अंदर होती है, ठीक है, या वक्ष में स्थित होती, या, या वक्ष में स्थित होती है, या वृक्क के टॉप पर, वृक्क के टॉप पर स्थित होती है, उदर में वृक्क के टॉप पर, या भी मस्तिष्क में स्थित होती है। या तो बातें न करो अभी। <laughs> ये जनद होते हैं ना, जो हमारे जननांग होते हैं, शुक्राणु अंडाणु होते हैं, उनमें होते हैं। समझ गए? अब हमें एक एक के बारे में पढ़ना भी है। इसके इन्हें पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा डिस्कस करने चाहेंगे। एक बाह्यस्रावी ग्रंथियाँ होती हैं, एक अंतःस्रावी ग्रंथियाँ होती हैं। उन दोनों में थोड़ा सा अंतर समझ लेंगे बेटा जी। तो बाह्यस्रावी ग्रंथियाँ, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ, ठीक है, बाह्य स्रावी और अंतःस्रावी ग्रंथियों में अंतर, ठीक है। बहिःस्रावी और अंतःस्रावी, ये हाथ सही से बना लो। बहिःस्रावी और अंतःस्रावी ग्रंथियों में अंतर, या यह नलिका सहित होती हैं या नलिका सहित ग्रंथियां हैं, या फिर इनमें नलिका पाई जाती है, इनमें किसी प्रकार की कोई नलिका नहीं पाई जाती। ऐसे ये पहला अंतर, सबसे बड़ा अंतर, ठीक है, ठीक है। यह यह क्या करते हैं, यह इनका स्राव नलिका द्वारा किसी विशेष स्थान में पहुंचता है। जो इनका स्राव होगा किसी नलिका द्वारा, एक नलिका जहाँ पे कोई ग्रंथ है बहिःस्रावी, यहाँ से नलिका निकलेगी किसी स्थान पे जाएगी, तो एक फिक्स स्थान से फिक्स स्थान में जाता है ना, तो इनका स्राव एक नलिका द्वारा एक विशेष स्थान में जाता है, समझ गए। और इनका स्राव क्या होता है, इनका स्राव अर्थात क्या होता है, इनका स्राव हार्मोन, इनका स्राव अर्थात हार्मोन रुधिर में पहुँच, रुधिर के, रुधिर के माध्यम में संपूर्ण शरीर में जाता है, रुधिर के माध्यम से हर जगह जाया करता है, ठीक है, ठीक है, समझ गए। और जो इनके हार्मोन होते हैं वो रासायनिक समन्वय के लिए आवश्यक होते हैं, सभी जैविक क्रियाओं पर रासायनिक समन्वय के लिए आवश्यक होते हैं, समझ गए, समझ गए। अगला, जैसे कि अंतर देखें और अंतर देख, उदाहरण देखें तो, तो इसमें थाइमस आ जाती है, थायराइड आ जाती है, रक्त पीयूष अभी देखे हमने, उसमें क्या क्या बहिःस्रावी में क्या क्या आ जाता है, यकृत आ जाता है, लार ग्रंथियाँ आ जाती हैं, श्वेत ग्रंथियाँ आ जाती हैं, ये सारी ग्रंथियाँ हैं, ठीक है। उदाहरण में आप लिख लेंगे। और भी अंतर हो सकते हैं, ऐसा नहीं है। जैसे कि हार्मोन शरीर में संचित नहीं होते कभी, हाँ, अंतःस्रावी ग्रंथियों के जो हार्मोन होते हैं वो कभी संचित नहीं होते, जो ये हो जाते ये संचित हो भी हो रह सकते हैं या कुछ समय तक संचित रह सकते हैं। बहिःस्रावी ग्रंथियों के जो रस होता है, इस ये इनके इन, इनसे जो रस निकलता है उसे हार्मोन नहीं कहते, लेकिन इनसे जो रस निकलता है उसे क्या कहते हैं, हार्मोन कहते हैं। हार्मोन क्या होता है ये हमने शुरू में पढ़ा था। चलो आज हमें पढ़ लेना है बेटा जी पीयूष ग्रंथि। कौन सा पढ़ लेना है? पीयूष ग्रंथि। हार्मोन्स के बारे में हमने बताया था आपको ना, स्टार्लिंग ने सर्वप्रथम हार्मोन शब्द का प्रयोग किया था। हार्मोन क्या होते हैं? एक तरह के रासायनिक पदार्थ होते हैं जो रासायनिक संदेशवाहक का कार्य करते हैं। ये सारी बातें हमने की थी ना बच्चा जी। तो हार्मोन्स के बहुत सारे लक्षण भी होते हैं। इनका अणुभार कम होता है या जल में विलेय होते हैं, यह विसरण द्वारा विभिन्न ऊतकों में पहुंचते हैं, यह रासायनिक उत्प्रेरक होते हैं। ये सारे हार्मोन क्या हैं? लक्षण हैं। इतने सारे हार्मोन के लक्षण होते हैं। समझ रहे हो ना? तो हमें पढ़ना है बेटा जी पीयूष ग्रंथि। क्या पढ़ना है? पीयूष ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि, ये हमें पढ़ना है। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं क्यों? ये क्वेश्चन जवाब आपको मिल जाएगा। पहले इसके द्वारा जितने हार्मोन स्रावित होते हैं उनको देख लेंगे हम, ठीक है, उनको देख लेंगे और फिर बाकी इन्हें पढ़ के फिर आगे हम इसका जवाब लेंगे, क्योंकि ये भी पूछ लिया जाता है पीयूष ग्रंथ को मास्टर ग्रंथ क्यों कहते हैं। ठीक है बच्चे लोग, तो इसको अब हम पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों देखो, अब हम पढ़ेंगे पीयूष ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि। तो ये कहाँ होती है? मस्तिष्क में स्थित होती है। ये तो आपको हमने बता दिया था पहले ही। कहाँ स्थित होती है? मस्तिष्क में। तो यह एक जटिल ग्रंथि है जो अग्र मस्तिष्क के पश्च भाग में, अग्र मस्तिष्क के पश्च भाग में डाइएनसेफेलॉन, डाइएनसेफेलॉन नामक संरचना, नामक संरचना की निचली सतह पर स्थित होती है, नामक निचली सतह पर स्थित होती है। ठीक है बेटा जी। यह ग्रंथि अग्र, मध्य तथा पश्च तीन पिंडों में विभक्त होती है। कौन से कितने पिंडों में लिखेंगे? अग्र, मध्य तथा पश्च तीन पिंडों में विभक्त रहती। कितने पिंडों में? तीन पिंडों में विभक्त रहती है। हाँ तो बच्चों, आप हेडिंग लगाएंगे नोट्स बनाने कि अग्रपिंड द्वारा स्रावित हार्मोन, अग्रपिंड द्वारा कौन से हार्मोन स्रावित होते हैं। तो बच्चों इसके द्वारा छः हार्मोन है टोटल।
पहला है सोमैटोट्रॉपिक हार्मोन या वृद्धि हार्मोन, शॉर्टकट में जी एच बोल देंगे, जी मतलब ग्रोथ हो जाएगा, एच मतलब हार्मोन हो जाएगा। पुटका प्रेरक हार्मोन, एफ शॉर्टकट में बोल देते हैं एफ एस एच, कभी कभी नाम भी पूरा पूछ लेता है इनमें, अच्छा कि एफ एच एस का पूरा नाम बताओ, एल एच का पूरा नाम बताओ, टी टी एस एच का पूरा नाम बताओ, एम टी एच का पूरा नाम बताओ। एम टी एच मसाले मसाले आ रहे हैं ना एम टी एच के। चलो अगला पिटका प्रेरक हार्मोन कौन सा होता है दूसरा, फॉलिकल, ठीक है, स्टिमुलेटिंग, एस मतलब होता है स्टिमुलेटिंग, स्टिमुलेटिंग मतलब कि प्रेरित करना, कोई चीज़ को प्रेरक, प्रेरक जो होता है, ठीक है, हार्मोन एस से। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन होता है, एल मतलब ल्यूटिनाइजिंग, एच मतलब हार्मोन। थायरोट्रॉपिक या थायराइड प्रेरक हार्मोन, टी टी मतलब थायराइड समझ सकते हैं या फिर थायरोट्रॉपिक समझ सकते हैं, एस मतलब स्टिमुलेटिंग, एच मतलब हार्मोन। अगला होता है मैमोट्रॉपिक या पैलेक्टिन हार्मोन, एम मतलब मोनोट्रॉपिक, ठीक है, एम मतलब मोनो, टी मतलब ट्रॉपिक और एच मतलब hormone. Adrenocorticotropic hormone A C T H, A मतलब एडिनो, सी मतलब कॉर्टिको, टी मतलब ट्रॉपिक, इतना सिर्फ, और एच मतलब हार्मोन। अब जो मध्य पिंड होता है बेटा जी वो मनुष्य में अल्प विकसित होता है। अभी इन ये सबको एक एक हेड, इतने हार्मोन होते हैं, एक एक हेडिंग लगाएंगे आप, फिर उसमें थोड़ा सा लिखेंगे ये क्या काम करता है, क्या है, किस क्या काम होता है, ये चीज़ जानना ज़रूरी है, ठीक है। तो पहला हेडिंग डाल लेंगे आप सोमैटोट्रॉपिक हार्मोन या वृद्धि हार्मोन। अब नाम से ही जाहिर है वृद्धि हार्मोन तो ये किसको प्रेरित करेगा, या शरीर में वृद्धि को प्रेरित करता है, या शरीर में वृद्धि को प्रेरित करता है ना बच्चा जी, यही काम होता है इसका। या शरीर में वृद्धि को क्या करता है, प्रेरित करता है। जिसमें इस हार्मोन की कमी होती है वो क्या होते हैं, बौने रह जाते हैं। वो क्या होते हैं, बौने रह जाते हैं। ये भी लिख लेना है, जिस, जिसमें, जिसमें इस हार्मोन की कमी होती है वह बौने रह जाते हैं, और जिनमें, जिन, जिन, जिनमें अधिक स्राव होता है इसका, वो एकदम बहुत उनके ज़्यादा वृद्धि हो जाती है। अच्छा, भीम काय जैसे शरीर हो जाता है उनका, जैसे भीम का नहीं था महाभारत वाले। चलो अगला है पुटका प्रेरक हार्मोन। कौन सा है दूसरा, पुटका प्रेरक हार्मोन हेडिंग लाएंगे बेटा जी। पुटका प्रेरक यहाँ पे फॉलिकल, जो फॉलिकल होते हैं बेटा जी वो वहाँ पे पुरुषों में वसण की नलिकाओं में शुक्रजनन नलिकाएं होती हैं उसमें पाई जाती हैं। ये आगे हम पढ़ेंगे, ठीक है। जो अंडाशय की ग्रेफियन नलिकाएं होती हैं, अंडजनन नलिकाएं, वो सब वहाँ पाई जाती हैं। कुल मिला के ये अंडजनन को, अंडाशय में अंडजनन को और शुक्राशय में शुक्रजनन को प्रेरित करता है, समझ गए। यानी कि ये थोड़ा सा वहाँ पे चला जाता है शुक्रजनन वगैरह में। लिख लोगे फिलहाल। यह पुरुषों के वसण की, अगला लिख इसमें लिख लोगे, यह पुरुषों में वसण की शुक्रजनन नलिकाओं की वृद्धि, शुक्रजनन नलिकाओं की वृद्धि तथा शुक्रजनन को प्रेरित करता है। शुक्रजनन द्वारा शुक्राणु बनते हैं। जब अगला लेसन हम मनुष्य में जनन पढ़ेंगे ना, इन चीज़ों के बारे में अच्छे से समझेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। यह क्या करेगा, पुरुषों में शुक्रजनन ठीक है, शुक्रजनन नलिकाओं की वृद्धि तथा शुक्राणु जनन को प्रेरित करता है। और स्त्रियों में यही हार्मोन क्या करता है, लिख लेंगे आगे, तथा स्त्रियों में यह अंडाशय की अंडाशय की ग्रेफियन पुटिकाओं ग्रेफियन पुटिकाओं तथा ग्रेफियन पुटिकाओं, जो अंडाशय, आगे देखेंगे हम ग्रेफियन पुटिकाएं क्या होती हैं। जो अंडाशय होता है उसमें ऐसे ऐसे जो जुड़ा रहता है, ये ये ग्रेफियन पुटिकाएं होती हैं। ये अंडाशय तो इसके द्वारा जो जुड़े हैं ये क्या होते हैं, उंगली जैसे चढ़े रहते हैं उस पर, ठीक है, वो ग्रेफियन पुटिकाएं होती हैं, समझे बच्चा जी। तो ग्रेफियन पुटिकाएं के विकास तथा वृद्धि का अंडजनन तथा मादा हार्मोन, अंडजनन, अंडजनन मतलब अंडाणु बनना, मादा में अंडाणु बनता है, पुरुषों में क्या बनता है, शुक्राणु बनता है, ठीक है। अंडजनन तथा मादा हार्मोन एस्ट्रोजन, कौन सा जन, कौन सा जन बेटा जी, एस्ट्रोजेंस, ठीक है, एस्ट्रोजेंस के स्राव को प्रेरित करता है, इसके स्राव को भी प्रेरित करता है। अगला हार्मोन आ जाता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, हेडिंग डालेंगे ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, आप इसमें लिख लेंगे बेटा जी, यह एस्ट्रोजन के स्राव को प्रेरित करता है, यह भी एंडो एंड्रोजन या एस्ट्रोजन नहीं, एंड्रोजन बोले हम, एंड्रोजन एस्ट्रोजन में अंतर है, एंड्रो एंड्रोजेंस के स्राव को प्रेरित करता है कौन, एलएच हार्मोन, ठीक है। अगला अगला कौन सा है, थायरोट्रॉपिक वाला, यह थायराइड ग्रंथ की वृद्धि एवं एवं स्रावण, थायराइड ग्रंथ की वृद्धि तथा उससे स्रावित होने वाले हार्मोन को नियंत्रित करता है, समझ गए। अब थायराइड थायराइड प्रेरक हार्मोन मतलब थायराइड से ग्रंथि को पर नियंत्रित होगा इसका, सीधी सी बात है, नाम से भी पता चलता है, ठीक है, नाम से भी पता चलता है। अब ल्यूटिनाइजिंग या पुटका कहें तो समझ लेना नर मादा के हार्मोन जो स्रावित होते हैं एस्ट्रोजन एंड्रोजन उनसे संबंधित है, वृद्धि हार्मोन तो वृद्धि से संबंधित है, थायरोट्रॉपिक हार्मोन तो थायराइड ग्रंथ से संबंधित है, समझ गए। तो ये थायराइड ग्रंथ की वृद्धि तथा उसे स्रावित हार्मोन को क्या करता है, नियंत्रित करता है। अगला आ जाता है, पांचवा हेडिंग डालेंगे, मोनोट्रॉपिक या प्रोलैक्टिक प्रोलैक्टिन हार्मोन। ये क्या काम करेगा बेटा जी, यह मानव में एक दुर्बल हार्मोन का काम करता है। किसका हार्मोन, दुर्बल है हार्मोन काम करता है मानव में यह, ठीक है। और स्त्रियों में गर्भकाल के चलते अधिक मात्रा में स्रावित होकर यह स्तनों की वृद्धि को प्रेरित करता है और, और शिशु जन्म के बाद दुग्ध स्रावण को भी प्रेरित करता है ये, समझ गए।
तो मानव में तो दुर्बल होता है, मानव में इसका कोई खासा रोल नहीं होता है, समझ गए बेटा जी। लेकिन स्त्रियों में, स्त्रियों में जब गर्भाशय उनके प्रेग्नेंट होती हैं वो, तो उनके जो स्तन होते हैं, उनके स्तन को जो कि ज़रूरी भी होते हैं स्तन उनके बच्चों के लिए, स्तनपान कराने के लिए, उनके स्तन की वृद्धि को क्या करता है, प्रेरित करता है। तो नहीं देखा भी होगा आपने, जो लेडी प्रेग्नेंट होती है उनके स्तनों में वृद्धि देखी जाती है, और उसके बाद जब उनका शिशु हो जाता है, जब शिशु का स्तनपान होता है तो उनके स्तन अपने नॉर्मल साइज से काफ़ी बड़े हो जाते हैं। और ऐसा हो सकता है, ऐसा ऐसा शादी बाद ही होता है। जने ऐसा भी होता है, शादी के पहले भी ऐसा हो जाता है, ऐसा भी नहीं कि शादी बाद ही ऐसा हो, क्योंकि हो जाता है कुछ में पहले भी ये हार्मोन स्रावित हो जाते हैं, क्योंकि ऐसा होता ही है बाद में। वो अलग अलग कंडीशन डिपेंड करती है कि लेडी कोई सी भी लेडी हो, हो सकता है, ठीक है, अब समझ सकते हैं आप। चलो ये हो गया, ये भी हार्मोन ख़त्म हो गया, इसका काम ख़त्म हो गया, समझ गए। तो क्या करता है, शिशु के जन्म के बाद ये दूध स्राव को भी प्रेरित करता है, समझ गए। गर्भकाल के चलते, ठीक है, अधिक मात्रा में स्रावित होकर स्तनों की वृद्धि को प्रेरित करता है तथा शिशु जन्म के बाद दुग्ध स्राव को भी प्रेरित करता है, प्रोलैक्टिन या मोनोट्रॉपिक हार्मोन, समझ गए। अगला है एड्रीनोकार्ट एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉपिक हार्मोन। एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉपिक हार्मोन क्या है? यह अधिवृक्क, देखो एड्रीनल, एड्रीनल ग्रंथि होती है ना, एड्रीनल, एड्रीनल ग्रंथि जो होती है अधिवृक्क ग्रंथि, एड्रीनो बना है ना एड्रीनल से, देखो एड्रीनो एड्रीनल से बना है ना, समझ गए। तो यानी कि ये ग्रंथ किसके, ये हार्मोन किसके लिए होगा, एड्रीनल ग्रंथि या फिर अधिवृक्क ग्रंथि के संबंधित होगा, समझ गए। तो ये क्या करेंगे, यह अधिवृक्क ग्रंथियों के के स्रावित होने वाले हार्मोन को नियंत्रित करता है। यह एड्रीनो एड्रीनल ग्रंथि या या अधिवृक्क ग्रंथि हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में एड्रीनल ग्रंथि बोलते हैं अधिवृक्क ग्रंथि को। जो लीवर के टॉप पर थी, जो लीवर के टॉप पर थी दोनों हम वो लीवर नहीं सॉरी वृक्क जो था हमारा किडनी, उनके जो ऊपर थी ना वही तो थी अधिवृक्क ग्रंथि या फिर एड्रीनल ग्रंथि। तो इनके, इनसे जो स्रावित एड्रीनल ग्रंथि से स्रावित हार्मोन्स को नियंत्रित करता है कौन, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉपिक हार्मोन। अब मध्य मध्यपिंड की बात करें बच्चा जी, तो मध्यपिंड जो होता है, मध्यपिंड जो होता है ये मानव में अल्प विकसित होता है। ये मानव में क्या होता है, अल्प विकसित होता है, इससे कोई हार्मोन स्रावित नहीं होता। अब आ जाता है पश्चिम मस्तिष्क की बात, क्या आ जाता है पश्चिम मस्तिष्क। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो, हम मिटाने जा रहे हैं। अगला आ जाता है पश्चिम मस्तिष्क की बात। पश्चिम मस्तिष्क के हमारे दो हार्मोन स्रावित होते हैं। पश्चिम मस्तिष्क के कितने हार्मोन स्रावित होते हैं बेटा जी, दो हार्मोन स्रावित होते हैं, ठीक है।
पश्चपिंड द्वारा स्रावित हार्मोन पहला कौन सा होता है, दूसरा कौन सा होता है? एक होता है बेटा जी, एक होता है ऑक्सीटोसिन, कौन सा? ऑक्सीटोसिन, एक वैसोप्रेसिन, वैसोप्रेसिन, ठीक है, वैसोप्रेसिन, प्रेसिन होता है। और कौन सा होता है? ऑक्सीटोसिन। ये वाह होगा यहाँ पे, अच्छा थे जी, वाह होगा, वाह, वैसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन। ये क्या काम करते हैं? जैसे कि इसको शॉर्टकट में एडीएच भी बोलते हैं, एडीएच, ठीक है, ए मतलब एड्रीनल से है, ठीक है। यह वृक्क नलिकाओं में जल के पुनरावशोषण के वृद्धि वृद्धि करता है तथा मूत्र की मात्रा में कमी करता है, समझ गए। और तथा कुछ क्या करता है, शरीर में कुछ भागों में रुधिर वाहिकाओं में संकुचित कर रुधिर दाब में वृद्धि करता है। दो काम कौन कौन से? कुछ शरीर के कुछ भागों में, शरीर की रुधिर वाहिकाओं में संकुचन, शरीर शरीर के रुधिर वाहिकाओं में संकुचन करके रुधिर दाब में वृद्धि करता है। और क्या करता है, यह तथा वृक्क में, वृक्क में जल के पुनरावशोषण, पुनरावशोषण में वृद्धि करके मूत्र की मात्रा को क्या करता है, नियंत्रित करता है, या मूत्र की मात्रा को कम करता है, ठीक है, ताकि जल की हानि शरीर में कम से कम हो सकती है। जल वहाँ पे छनता, हमने बताया था जब आपको किडनी पढ़ाया था, जल में क्या होता है, फिल्ट्रेशन होता है, वहाँ पे फिल्टर करने का काम करती है किडनी, ठीक है। तो वहाँ पे जल का छानने काम होता है, जल को छानता है तो जल बहुत सारा हो सकता है बाहर निकल जाता, तो जल का पुनः दोबारा वहाँ पे छानता है, ठीक है, और जो जल निकाल सके, जो एकदम खराब मटेरियल होगा वही जाए शरीर के बाहर, बाकी जो अच्छा जल है वो हमारे शरीर में ही रह जाए, ठीक है। इसलिए ये हार्मोन उस चीज़ को प्रेरित करता है कि जल का पुनरावशोषण हो सके, जल पुनः अवशोषित हो सके, ताकि जल की हानि हमारे शरीर से कम से कम हो, अर्थात मूत्र कम से कम बने। अगला आ जाता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन। देखो, यह हार्मोन महिलाओं में ही खासा रोल अदा करता है। किसमें अदा करता है बेटा जी? खासा रोल महिलाओं में ही अदा करता है। करता क्या है, जैसे जब आपने देखा होगा जो हमारी भैंस वगैरह होती हैं, जो उनके बछड़ा मर जाते हैं या फिर कुछ होता है, तो उनमें दुग्ध, दुग्ध दोहने के लिए, दूध दोहने के लिए क्या करते हैं, दुग्ध दोहने के लिए क्या करते हैं उनके, क्या करते हैं उनके, हाँ तो हम क्या बता रहे थे आपको अभी? ऑक्सीटोसिन हमने बताया कि ये महिलाओं में खासा रोल अदा करता है। देखो, जब गर्भावस्था की अवस्था, गर्भावस्था में जो गर्भाशय होता है, जो गर्भाशय होता है जनरली, जो गर्भाशय होता है, ऐसे ही कुछ होता है। जो गर्भाशय होता है उनकी जो, उनमें जो पेश, पेशियों का बना होती है, इनमें पेशियों का ही है, इनकी पेशियों में संकुचन उत्पन्न करता है। क्या उत्पन्न करता है? संकुचन मतलब इन्हें सकोड़ता है, संकुचन उत्पन्न करके का प्रसव के टाइम पीड़ा उत्पन्न करता है, ठीक है। जो महिला में होती है उनके अब क्या बताएं, बहुत ज़्यादा दर्द होता है इस टाइम में। उनमें क्या करता है, गर्भ, गर्भकाल के दौरान पीड़ा सब गर्भाशय की पेशियों को संकुचित करके क्या करता है, संकुचन करके प्रसव पीड़ा उत्पन्न करता है, ठीक है। प्रसव पीड़ा जब प्रसव का टाइम होता है वो टाइम क्या होता है, डिलीवरी वाला टाइम, ठीक है। जब हमारा इनका समय क्या होता है, बच्चे की डिलीवरी का टाइम का क्या होता है, जन्म का समय नज़दीक होता है, वो हमारा क्या कहलाता है, प्रसव वाला काल कहलाता है, समझ गए। नौ माह जब पूरा हो गए होते हैं या फिर पूरा होने वाले होते हैं, ठीक है, तब पीड़ा उठा करती है, तो वो इसी के कारण होता है, ठीक है। इसकी पेशियाँ संकुचित होती हैं, तो ये वैसे भी जब बेबी होता है इसमें तो फूला रहेगा, तो अगर और पिच करना चाहेगा तो, तो क्या होता है, दर्द होता है फिर, समझ गए। ये एक काम होता है, और भी ये काम करता है, ये दुग्ध स्राव को भी प्रेरित करता है, ताकि दूध की दुग्ध होता है वो अधिक से अधिक बन सके, दुग्ध स्राव अधिक से अधिक हो सके, ये दुग्ध स्राव को भी प्रेरित करता है। एक काम और करता है बच्चा जी, जब संभोगावस्था होती है, संभोग करते हैं, जब कोई भी नर या मादा क्या करते हैं, संभोग करते हैं, क्या करते हैं, संभोग या फिर शारीरिक संबंध बनाते हैं, तब उनके जो गर्भाशय होता है, महिलाओं में, लड़कियों में जो गर्भाशय होता है, उस जो यहाँ पे उनके जो अंडवाहिनियाँ होती हैं, जो शुक्राणु होता है, पुरुष क्या छोड़ते हैं, शुक्राणु छोड़ते हैं, ठीक है, शुक्राणु छोड़ते हैं, जो शुक्राणु होता है वो उनके गर्भाशय में पहुँचता है, गर्भाशय द्वारा कहाँ पहुँचता है, अंडवाहिनी में। तो गर्भाशय अंडवाहिनी में शुक्राणु को पहुँचने के लिए मार्ग प्रदान करता है। गर्भाशय का मुख बंद हो जाता है, खुल भी जाता है, तो मार्ग प्रदान करता है। मुख खोलने में कौन सहायक होता है, यही ऑक्सीटोसिन हार्मोन सहायक होता है। तो संभोगावस्था में लिखेंगे, संभोगावस्था में गर्भाशय की भित्ति में संकुचन प्रेरित कर शुक्राणुओं का, शुक्राणुओं का अंडवाहिनियों तक मार्ग प्रशस्त करता है, यह यह भी काम करता है, समझे। तो शुक्राणु होते हैं वो गर्भाशय के अंडवाहिनी, गर्भाशय द्वारा पहुंच के अंडवाहिनियों में पहुंच सके। अंडवाहिनियों में आगे क्या होते हैं, हमारे अंडाणु होते हैं जो मादा में अंडाशय में बनते हैं अंडाणु, समझ गया। जब अंडाणु, अंडाणु में से मिलेगा जाके शुक्राणु, तभी क्या कहलाएगा, तभी निषेचन कहलाएगा। तो निषेचन के बाद जो जाइगोट बनता है, जाइगोट के बाद उसमें विवाह और भी बहुत सारी अवस्थाएं होती हैं, तो उसके बाद धीरे धीरे करके शिशु बनता है उससे। अगर ये मिले नहीं शुक्राणु तो निषेचन नहीं होगा, तो शिशु नहीं बनता है। समझ गए? निषेचन के बाद ही शिशु बनता है। तो नर के शुक्राणु तथा मादा के अंडाणु, यानी कि नर के शुक्राणु तथा मादा के अंडाणु के मिलने की क्रिया निषेचन कहलाती है। ये सब हम आगे वाले लेसन में पढ़ेंगे। ठीक है बच्चा जी, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन खत्म हो गए। आगे जो भी ग्रंथियां हैं हमने जितनी भी लिखाई हैं वो सभी आगे अगले वीडियो में देखेंगे। उनके द्वारा भी सबसे लंबी यही थी सब, इसीलिए टाइम इसी में लगा। बाकी सब छोटी छोटी हैं, कम हार्मोन्स हैं उनसे, तो वो जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, तो अगले वीडियो में मिलते हैं फिर। Thank you so so much.